Hello friends, how was your expiry date today? Unfortunately हम अच्छा एक्सपायरी में ट्रेड नहीं दे पाए, team couldn't do it, but anyways आने वाले कुछ दिनों में हम अच्छा खासा ट्रेड देंगे। और यहाँ पे हम बहुत एक्साइटेड हैं, इनफैक्ट मैं सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि बहुत सारे फ्री कोर्सेस यूट्यूब पे हम डालने वाले हैं, उसका ही मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ। For example how to do swing trading आने वाला है, how to do intraday trading आने वाला है, और अच्छे खासा पूरा का पूरा कोर्स होने वाला है। तो आप मुझे कमेंट करके बताना आपको ये आइडिया कैसे लग रहा है। और जो नहीं जानते हैं, मेरा नाम तुषार घोने है। हर शाम मैं आता हूँ Nifty bank Nifty का एनालिसिस लेके, और स्विंग ट्रेड्स भी हम बताते हैं। जैसे आप देखोगे तो C D S L work fantastic, और ट्यूब इन्वेस्टमेंट आज का जो ट्रेड है भले ऊपर जाने वाला है, बट शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉप लॉस हिट हो गया। अंबुजा सीमेंट अभी भी फंटास्टिक चल रहा है, और हम देखेंगे आने वाले कुछ दिनों में कौन से स्टॉक्स बढ़िया है जो एमएमटीसी स्कैनर हमें बता रहा है। इसके लिए मैं डेफिनेटली आपको कहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल बटन हिट करना, इंट्राडे एनालिसिस के लिए टेलीग्राम ज्वाइन करना, और अगर आपको फ्री कोर्सेस चाहिए तो तुषार घोने ऐप या एमएमटीसी कोर्स आप प्ले स्टोर या आईओएस पे सर्च कर सकते हो। दोनों जगह पे ऐप्स अब आ गए हैं। With this let us quickly start कि एनालिसिस क्या होने वाला है। यहाँ से सबसे पहले हम क्या करेंगे, Nifty का एनालिसिस करेंगे। If you look at Nifty, ICICI bank really fantastic चल रहा है। ओके, अब यहाँ पे कुछ चीज़ आपको डेफिनेटली ध्यान देने की, uh, की ज़रूरत है। जब ये Nifty ऊपर चली तो देखो कितना छोटा सा पुल बैक आया, और अब देखोगे कितना अच्छा खासा वीकली में फुल कैंडल बन रहा है। इसका मतलब क्या है कि आने वाला दिन Nifty बहुत एक्साइटिंग होने वाली है, और it will be really awesome. Like I am really waiting कि कौन से ट्रेड्स लूँ, कौन से नहीं लूँ, और जो भी इन्वेस्टमेंट स्टॉक्स है कितने अच्छे परफॉर्म करेंगे। I I am really excited. आपको क्या लग रहा है डेफिनेटली कमेंट करके बताना। आज अगर आप देखोगे तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बोलूँगा, ये पिन बार डेली में फॉर्म हो गया and this is really really bullish. तो जैसे मैंने इमीडिएटली आपको क्लोजिंग के टाइम पे ही बता दिया था कि अब 18 के आने वाला है, ऐसे डेफिनेटली लग रहा है। तो अब हम चलते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे एनालिसिस के लिए। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा तो स्ट्रेट अवे 15 मिनट्स के कैंडल में जा, जाऊँगा। वीकली रॉक सॉलिड, डेली में पिन बार फॉर्म हो रहा है जो कि बुलिश पिन बार है, तो that is really really fantastic. और यहाँ पे 15 मिनट्स में क्या हो रहा है आइए देखते हैं।
अब ये लॉजिक थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। कल के ही रेफरेंस से मैं बात करूंगा। कल मैंने क्या कहा था, ये you type rounding top हो गया है। ओके, इनफैक्ट मैंने ऐसे नहीं ड्रॉ किया था, मैंने ऐसे समवेयर हमने मैंने ऐसे कुछ ड्रॉ किया था। ओके, और यहाँ पे लॉजिक क्या बता रहा था कि अगर इसके नीचे आ गया तो definitely you have to go on short side, और अगर इसके ऊपर चला गया तो डेफिनेटली आपके आपको लॉन्ग के बारे में सोचना है। तो आप देखोगे बिल्कुल भी नहीं आया, मॉर्निंग में ही मार्केट ने गैप अप कर दिया, ट्रेंड लाइन के ऊपर चल गया। मॉर्निंग में ही हमें पता था कि बुलिशनेस इंटैक्ट है, ट्रेंड लाइन का अच्छा खासा सपोर्ट भी ले लिया और ये मार्केट ऊपर चला गया। अब स्टेप बाय स्टेप आगे का एनालिसिस करेंगे and it will be really fantastic. You will really appreciate कि कितना अच्छा मार्केट सिस्टमैटिकली चलता है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है आप थोड़ा सा ध्यान लगा के देखना। ओके, अब एक बार हिट हो गया, यहाँ पे भी नीचे आया, यहाँ पे भी आया, यहाँ पे भी स्पाइक था बट नहीं मेंटेन कर पाया, यहाँ पे भी। तो अब लग क्या रहा है कि समवेयर अगर इसके ऊपर मार्केट सस्टेन करता है, सेवनटीन एट फोर्टी के ऊपर मार्केट सस्टेन करता है तो डेफिनेटली आपको नॉन स्टॉप 160 पॉइंट्स की रैली दिखेगी। ये बहुत शॉर्ट टाइम फ्रेम के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल भी मैं आपको तीन दिन चार दिन के लिए नहीं बता रहा हूँ। ये 15 मिनट्स के चार्ट का एनालिसिस है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो कुछ कुछ चीज़ हमें समझ में आई। यहाँ पे आप देखोगे 17,840 का रेजिस्टेंस है, तो मे बी ऐसा हो सकता है मार्केट यहाँ पे जाए, नीचे आ जाए और फिर ब्रेकआउट हो जाए। बट अगर 17,840 मॉर्निंग में ही ऊपर ऊपर ओपन होता है और यहाँ पे 15 मिनट्स के कैंडल सस्टेन हो जाते हैं, क्लोज हो जाते हैं, तो आप देखोगे यहाँ से जो ऊपर चल पड़ेगा वो 18 के आपको लेके जाएगा। वेरी वेरी इंटरेस्टिंग। और अगर 17,840 के आसपास जाके नीचे घूम गया तो आप देखोगे वापस आपको 17,760 आ जाएगा। तो ये चैनल बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और कल अगर आप देखोगे तो ये पूरा का पूरा गेम ये चैनल में ही होने वाला है। चैनल के ऊपर ब्रेकआउट 17,840 जो आपको 18K के यहाँ पे लेके जाएगा।
चैनल के नीचे वापस 17760 और अब अगर 17760 ब्रेक हुआ तो 17640 तक जाएगा। तो ये हो गया पूरा का पूरा 15 मिनट्स का एनालिसिस। पूरा खेल चैनल का है और हम देखेंगे कि ये चैनल कैसे कल के लिए वर्क होता है। ओपन इंटरेस्ट, जैसे कि बहुत लोगों ने कहा था हमें ओपन इंटरेस्ट के बारे में बताना, तो हम ओपन इंटरेस्ट के बारे में भी चेक करेंगे। Nifty ट्रेडर्स ओपन इंटरेस्ट क्या बता रहा है हमें ओपन इंटरेस्ट। यहाँ पे अगर आप देखोगे 17 एक्चुअली हमें आज एक्सपायरी थी तो करंट नहीं देखना पड़ेगा, मुझे साइन इन करना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने साइन इन कर दिया, ओके। और मुझे देखना है अगले हफ्ते का, तो होपफुली अगले हफ्ते का ओपन होना चाहिए, नहीं तो मैं नहीं दिखा सकता हूँ आपको ओपन इंटरेस्ट। यस, अगले हफ्ते का 15 सितंबर का। और यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि 17,700 एक अच्छा खासा सपोर्ट है, 17,800 अभी भी रेजिस्टेंस है और सबसे पावरफुल 18K है और नीचे के साइड पे 17,500 रॉक सॉलिड सपोर्ट है। और आप देखोगे तो पुट ज़्यादा है, कॉल कम है, तो mostly people are very very confident कि अब मार्केट इसके नीचे तो बिल्कुल भी नहीं जाएगा। और यहाँ पे हम चेंज इन ओपन इंटरेस्ट भी देखेंगे कि आज दिन भर में क्या हुआ था। 15 सितंबर चेंज इन ओपन इंटरेस्ट 17,800 ऑलमोस्ट सेम लेवल के बन रहे हैं पुट्स और कॉल। और आ, मैं कहूँगा यस, ओपन इंटरेस्ट बता रहा है कि 17,800 पे धीरे धीरे कब्जा करना मार्केट ने चालू किया है। इसके अलावा अगर आप ओपन इंटरेस्ट से मार्केट को एनालिसिस करना चाहोगे तो ज़्यादा खींचतान के आप कुछ नहीं कर पाओगे। और यहाँ पे और एक सीक्रेट है कि मार्क लोग यहाँ पे नहीं राइट कर रहे हैं, लोग स्ट्रेट अवे 18K पे राइट कर रहे हैं। इसके लिए आप देखोगे तो 18K का जो कॉल का ओपन इंटरेस्ट है वो बढ़ रहा है, ना ही कि 17,800। इसका मतलब क्या है कि लोगों को लग रहा है कि 18K पे ही राइट करना सेफ है रादर देन 17,800 या 7900। ये इतना ही हम ओपन इंटरेस्ट से फाइंड आउट कर सकते हैं। और हमें क्या पता चला तो अब हम और देखेंगे बैंक Nifty का एनालिसिस। यहाँ पे आप देखोगे Nifty बैंक, Nifty बैंक क्या कह रही है, तो Nifty बैंक डेफिनेटली कह रही है कि आवरली में हम देखेंगे Nifty बैंक क्या कह रही है। तो अगर आप देखोगे in a sense Nifty bank is very very bullish और मैं यहाँ पे आपको कहूँगा कि चार हज़ार का आप यहाँ पे अगर समझो गलती से भी चार हज़ार के आसपास आया, चालीस हज़ार सॉरी, गलती से भी चालीस हज़ार के आसपास आया तो you can think of a bounce back और ऊपर जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो क्योंकि यहाँ पे ये जो डिमांड जोन बना है ये डेफिनेटली अच्छा खासा है। ओवरऑल bank Nifty अगर मुझे सिर्फ और सिर्फ आपको चार्ट देख के बताना है तो definitely it looks very bullish. कहाँ तक ये जाएगा तो मैं कहूँगा चालीस हज़ार पाँच सौ तक जाएगा। ओके, स्टॉप लॉस क्या रहेगा तो टू बी ऑनेस्ट मुझे ये कंटिन्यूसली ग्रीन कैंडल है, इसके लिए स्टॉप लॉस कुछ भी नहीं दिख रहा है अपार्ट फ्रॉम फोर्टी के का। तो थोड़ा सा ट्रिकी हो रहा है Bank Nifty में ट्रेड करना क्योंकि फिफ्टी आवरली कैंडल्स बनते जा रहे हैं, बनते जा रहे हैं। अब फिफ्टीन मिनट्स में देखेंगे कि Bank Nifty को कैसे ट्रेड कर सकते हैं। यस, फिफ्टीन मिनट्स के लिए अगर मुझे कोई कहेगा तो मैं कहूँगा फोर्टीन टू एटी के ऊपर फोर्टी फाइव हंड्रेड का टारगेट और स्टॉप लॉस रहेगा फोर्टी वन सिक्सटी का। ये रहा स्टॉप लॉस, ये रहा एंट्री, ये रहा टारगेट। बट एनीवेज ये जस्ट एक व्यू है। अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो डेफिनेटली Nifty bank Nifty के और एक्यूरेट एनालिसिस फॉर इंट्राडे हम देंगे। स्टॉक्स में आपने देखा रहेगा अंबुजा सीमेंट लॉन्ग टर्म के लिए फंटास्टिक चल रहा है। आईसीआईसीआई बैंक भी अच्छा है, आपको आईसीआईसीआई बैंक पे ध्यान देना पड़ेगा। और महिंद्रा एंड महिंद्रा डेफिनेटली अच्छा है। और अगर आप देखोगे C D S L is still rocking. अगर इंट्राडे में आवरली चार्ट्स पे अगर मुझे कुछ इंटरेस्टिंग सेटअप मिला तो ज़रूर मैं टेलीग्राम चैनल पे डालूंगा। With this thanks a lot, see you tomorrow and it was really interesting to have you all. Comment करके बताना कि आपको क्या लगता है कि कौन से स्टॉक्स आने वाले दिन में ऊपर जाने वाले हैं और हम देख के ट्राई करेंगे उसका एनालिसिस करने के लिए। Thanks a lot and see you tomorrow.